अससलाम लेकुम दोस्तों यदि आप कुवेट में रहते हो और कुवेट के M13 खबरों से हमेशा वाकिफ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को भी नए स्कुप को पूरा देखिए चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राब करके बेल लाग को उनको कर लिजे तक आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे तो साती हूं सबसे पहली जो खबर दोस्तों जो कुवेट से आ रही तो यह सब कर जिसको दोस्तों एक डिग्री होगा जिसके पास पढ़ाने का पढ़ाने आता होगा तो यह सभी लोगों को टीचर को अगले साल जुलाय तक सभी को लाए जाए जाएगा ऐसा का है मिनिस्ट्री फ एजुकेशन ने तो साती हूं यदि आपको कोई जान पहचा चमभाव मौत हुई है दोस्तों इसका अभी चानमीन चल रहा पर अभी तक पता नहीं लग पाया है कि उनकी आखिर मौत कैसे हुई है मिनिस्ट्री फ इंटरे का कहना यह अजीब तरह का मौत है दोस्तों यह जो इलेवेटर हो था कॉमेर्सियल कॉंप्लेक्स वहीं पर दो दोस्तों हेल्थ मिनिस्ट्री का यह कहना है कि दो महिने के अंदर कुएत में 14,65 लोग का स्वाइप टेस्ट किया गया है कुएत इंटरनेशनल एरपोर्ट पे आपको बता दो साथ यू टोटल वहाँ पे दो महिने के अंदर 69,329 पैसेंजर वहाँ पे कुएत आये जिनमें से 14,000 लोग को स्वाइप टेस्ट को मनले दोस्तों रेंडम टेस्ट किया गया तो दोस्तों यह रिपोर्ट आ चुकी है तो दोस्तों चली चलते हैं कोविन-19 के बारे में बात कर ले तो फिलाल अभी नियू देथ महाँ पे चार लोग की हुई है टोटल महाँ पे 624 लोग म साधियर 25 सीडियस के से 142 है टोटल एक्टिव केस के बारे में बात करें तो वहाँ पे स्रीफ साधियर 301 सेट है तो दोस्तों यह पूरी अपडेट थी कोविन-19 की और कुछ खबार आ दिक हुए से मैंने आप तक सेयर क्या यहोब वीडियो पसान आई होगी वीडियो पसा अनकार ही हो सके मिलते साथ उन्हें शुडियो पर अला आफिस हैं टेक केर